हेलो फ्रेंट्स, मलीना, ये 2000 की मुवी आज में आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक छोड़ा लड़का, एक औरत की पैप में पढ़ जाता है इसके बाद क्या होता है, ये आज की मुवी की स्टोरी लाइन है इस मुवी की स्टोरी लाइन तो सिंपल लगती है, और बहुत सारी छीसी रिविल करती है सोसाइटी किस तरीके से लोग को देखती है, और इस्पेशली औरतों को देखने का सोसाइटी का नजरिया इसके एक complete inside ये movie देखर जाती है movie start होती है और movie की setting हमें दिखाई जाती है movie जो है ये Italy के एक शहर में चल रही है हमारा main character एक छोड़ा लड़का Reneto हमें दिखता है इनके country में war का एलान हो जुका है पर आज उसे bicycle मेली है तो बहुत खुश है bicycle लेकर ये बड़े बच्चों के पास चला जाता है इन बड़े लड़कों का एक exclusive gang है जिसने Reneto को भी शामिल होना है इसे वज़े से इसने cycle buy की है क्योंकि इन सब के पास cycle है Reneto जब cycle लेकर आता है तो इसके वो friends बन जाते है ये बात ही कर रहे होते है तभी वहाँ से मलीना आती है ये सब लड़के बैट जाते है और मलीना को देखने लग जाते है Reneto मलीना को पहली वार देखता है तभी उसे प्यार हो जाता है मलीना एक बहुत ब्यूटिफुल होती है और सब लोग इसके पीछे होते है जब मलीना इनसे पास हो जाती है तो अलग कॉर्नर पर आ जाते है और फिर से उसे देखते है इसा करते करते शहर तक वो पहुचते है मलीना इन सब के हैं एक टीचर की लड़की होती है ये टीचर डेफ होता है तो मलीना को लेकर इनसे वो बहुत मजाग करते है ये सब लड़के समुन्दर के पास बेट कर अपने आपको मेजर गर रहे होते हैं इसमें से एक लड़का ब्रैक करता हो कहता है या लड़का कहता है कि मलीना ने मुझे एक बार सिग्रेट लाने के लिए बोला था अब रेनितों को लगता है कि बढ़ा हो चुका है हाप पैंड्स पेहनना उसे ज़़ा गलत लगता है तो अपनी फैदर की पैंड लेता है और उसे एल्टर करवा कर लाता है जब उसके फादर को पता चलता है तो बहुत ही जीड जाते है यजिसे कुत्ते जैसे मारते यह अपने फादर को कहते हैं कि मुझे शर्म आती है। उसके फादर और वो फिर डील बनाते हैं उस वक्ष इतिली में मुस् AUDIENCE आ wrapsट इसके फादर कहते हैं कि जिस दिन मुसuralini मर जाएगा उस दिन में तुम पेंट दिनवाँ जाता है। रने तो रात में जाकर मलीना के घर में एक होल बना कर देखता है कि उसके घर में जल क्या रहा है, मलीना अपने घर में अकेली होती है, उसका हस्बंड वार में चला गया होता है, रने तो जब बारबर शॉप में जाता है, मलीना के बारे में सब कुछ लोग बात कर रहे होते ह कशिए आप कोई न पछी तो होगा जो से लागता होगा उसका हस्बंड बाहर चला गया है तो उसका किसी के साथ है सिर्फ रूबंस फैनाने का काम सब लगाना चाहिए, तो पर विचार परिशान हो जाता है, वो उसे बोल के लिए कहता है, और अपने आपको प्लीज करने लग जाता है, समूंदर के पास आकर मलीना को एक लेटर लिखता है, उसमें लिख रहा होता है, कि मुझे पता है, तुम्हारे लाइफ मेरे सिवा कोई भी टेक देता है को पीछा से खर को थे शेर में देखता है मलीघ को एक घर तक एक घर के खीड़की से कैवाई की आपनले चलिल रहा है जेसे लुक कहते ही है तो कि उसके तो होuks Mits typical अभेर जाए और हुआ जलती है इसमें भी उसे अपना ही सीन दीखता है इसमें मलीना को Confront कर रहा है कि क्यों उसने उसे दगा दिया यह Heart Brogue हो जाता है इसे और भी curiosity है कि मलीना किसके साथ है तो वो फिर से उसका पीछा उसके बीडिग के आवाज आती है तो उसके फाथरों से बहुत डाटते हैं पर फिर भी मानने वाला नहीं होता नेकली में हम देखते है कि रड़ अपने फ्रें से बात कर रहे होते हैं मलीना का हस्बन वार में शहीद हो गया मलीना उसके फादर की घर पर होती है यहाँ भी रने तो आ जाता है उसे बाहर से ही देखता है पर वो इमेजिन करता है कि वो अंदर चला गया है जाकर कह रहा है कि हमेशा मैं तुमारा खैल रहूँ सिर्म मुझे थोड़े से साल दो भूब देता है मलीना के खिलाफ कोई जाया यह उसे अच्छा नहीं लगता रहूंगा रहने तो एक दिन जब मलीना पर नज़र रख रहा होता है तो अपने कपड़े निकाल रही होती है तो उसका ब्लाउज वो बाहर ही रख देती है रहने तो जाकर यह ब्लाउज लेकर भूर बढ़ेन हुआ है भीकषा उससे मारने लंवच जाते है इसकी मदर ज़से स्दो लोग कर देते हैं दो बाहर नहीं हुआ सकता यह जाता है और वहां से कुछ चले जाते हैं रवने तो her and she's moan के घर में शाक कर देख रहा है रात में अगशके आरफ चुका है यहा हम Mullini को पता जलता है कि सका निकलता है तो उसे लृफ्में दोक्टर देखतेए बाशा कर देना मेनी फियान से हिसे जाते हम्हों काह चाती है दॉक्टर की वाइब इसका पीचाई कर रहे थी, क्योंकि इसे पता था कि इसका कही ना कही चक्कर चल रहा है, यहाँ और भी लोग आ जाते हैं, और यह बड़ा एशू बन जाता है, सब को लगता है, कि मलीना ने डॉक्टर के साथ, यानि एक मैरिट आदमी के साथ संबन बन है, इसे वजब से इसे जेल भी हो सकती है, मलीना अब एक लीगल टरबल में है, तो एक एडवोकेट के पास आती है, जब इसका कोड़ चलता है, तो दॉक्टर कहता है, यह दिखाने के लिए मलीना का और उसका रिलेशनशिप है, यह बता रहा था, एक्चेल में ऐसा कुछ जाता है तो कहती है कि यह मेरा परसनल मेंटर है इसे जानने का हग किसी को भी नहीं है स्कैंडल की वज़े से उस आर्मी ऑफिसर की बदली हो जाती है अब रात में हम देखते हैं कि मलीना के घर पर लॉयर आया हुआ है यह उसे टच करने कोशिश करता है तो मलीना उसे पैसे देती है वो कहती है कि इससे जाधा में कुछ भी नहीं दे सकती है के मेरी फिसस तो इससे बहुत को सब लोग लूजर समझते है कोई भी लड़ कि इसके पास नहीं जाती क्योंकि वह स्टिंग करता है यह मिड़ल एज है फिर भी कैसे पूरी जिंदगी वीता सकती हो उसकी टीचर उसके पास आती है और यही सवाल वो अपनी टीचर से भी पोछ लेता है उसे लगता है कि वो मलीना ही है यह यहाँ बहुत मार खाता है रने तो वो प्रॉक्टर पर नज़र रख रहा है डॉक्टर जपनी मदर को कहता है कि वो मलीना से शादी करने वाला है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है सबने अफ़ा बनाई है कि मलीना सब लोग के साथ सोती है इसी वज़े से उसकी मदर उसे बहुत मारती है अब मुवी में मुसुलीनी मर चुका है तो रहने तो नई पैन मिल जाती है मलीना लोयर से शादी नहीं करना चाती तो उसे हो मना कर देती है इसके बाद मलीना की financial situation बहुत ही खराब हो जाती है मलीना को उसके हस्बन के भी pension अब मिलने रही तो उसके खाने पिने का भी बहुत बड़ा problem हो जाता है उसके बहुत बद्नामी हो गई है तो अगर उसके पास पैसे भी होते है तब भी उसे कोई सब्जिया वागिरा नहीं देता मलीना एक दूसरे आदमे से मिलती है और उसे ब्रेट लेती है इसके बदले में के भी इसके साथ intimate होना चाता है अब नेकसिन में हम देखते है कि इनके शेहर के उपर से प्लेन कुजरते है और बहुत बड़े बॉंब्स इन पर डाल देते है इसमें मलीना के फादर मर जाते है इस funeral पर सब लोग उसे कहते है कि उसका सहारा बन सकते है पर इन सब को सिर्फ इसके साथ intimate ही होना होता है रात में मलीना के पास खाना देने के लिए कादमी आता है ये फिर से उस पर जबक पड़ता है इस बार मलीना रेजिस नहीं करती अब नेकसिन में हमें दिखता है कि मलीना ने पुरा makeover कर लिया है मलीना पैसे कमा सके इसने प्रोस्टूजिशन में चली जाती है ये सब देखकर रानितो को बहुत ही बुरा लगता है ये डिप्रेंस्ट हो जाता है कुछ भी खाना पिना नहीं कर रहा होता सब को लगता है कि भूद ने इसे पचाड लिया है इस पर सब treatment होती है जाज में भी इसे लेकर जाया जाता है पर ये सब कुछ काम नहीं करता रनितों के फादर समझ आते है कि इसकी बिमारी अलग ही है इसे डारेक्ली वो रेड लाइट एरिया में एक प्रोस्टूट के पास लेकर आते है जब प्रोस्टूट रनिता के साथ होती है तो इसे लगता है कि ये मलीना ही है वो मलीना को ही imagine करता है अब थोड़े दिन गुजर जाते है इटली वार में जीत चुकी है और वहाँ जशन मनाया जा रहा है मलीना प्रोस्टूटूशन करने लग गई है तो गाउ की सब औरते अब उस पर बहुत ही चिड़ी हुई है अब सब वाइफ डिसाड करती है कि मलीना को सहर से बाहर निकाल देगी उसे बहुत मारते है मलीना भी वहाँ से निकल जाती है रने तो मलीना को जाते होई देखता है थोड़ी दिनों बाद मलीना का हस्बन गाउ में आ जाता है यह मरा नहीं था इसका हाट टूट गया था और सब को लगा था यह मर चुका है यह गाउ में आता है पर इससे कोई बात नहीं कर रहा था जब अपने घर पर पहुँचता है तो वह इमिग्रंट्स रह रहे होते है यह फिर आर्मी के ओफिस में आ जाता है यहाँ उसे बताया जाता है कि मलीना प्रॉस्ट्यूट बन चुकी है इसे बहुत ही दुख होता है यह नीचे आकर अपने कुछ फ्रेंड से बात करता है मलीना के बारे में पुछता है यह सब कहते है कि किसी रेड लाइट एरिया में होगी यह इसकी इंसर्ट करते है हस्मन और उनकी फाइट हो जाती है पर हस्मन ही गिर जाता है उसका हाट टूटा हुआ है तो ऊट नहीं सकता रने तो भी उसका पीछा करते गरते यह सब देख रहा होता है तो उसे वो सहारा देता है रात में हस्मन अपने घर पर होता है तो रने तो चूपके से जाकर उसे चिट्टी देख रहाता है आज हो भाग जाता है इस चिट्टी में लिखा होता है तुम्हें जो भी सब लोग कह रहे हैं, ये सब कुछ गलत है, सब बुरी चीज़े लोग मलीना के बारे में कहते हैं, और मुझे पता है, कि हमेशा तुम से ही प्यार करती थी, उसने जो सब चीज़े की, उसने सिर्फ अपना गुजारा करने के लिए की, रानेतों को पता है कि मलीना कहा गई है, तो उसकी लोगेशन हो बता देता है, हजबन में मलीना को लेने के लिए चला जाता है, थोड़े दिनों बाद मलीना और उसका हजबन गाव में वापस आ जाते हैं, सब लोग इन्हें देखने लग जाते हैं, पर इन्हें कुछ फरक नहीं पड़ता, निक और यह सब उठाने में उसे मदद करता है, जाते जाते उससे कहता है, कि अब तुम्हारी लाइफ के लिए गूड लग, मलीना भी स्माइल देती है, और रने तो वहाँ से चला जाता है, रने तो कहता है, कि अब मैं वहाँ से भाग गया, मेरे इनोसन से, मेरे पुरानी होगी, उसके बीचे रूमर्स बना लग गए, वो एक और थे, तो सिर्फ उसे अब्जेक्टिफाई करने लग गया, मलीना उनकी सेक्श्वल डिजार्स कम्पेट करने का सिर्फ एक जरिया था, रने तो भी मलीना से अट्टेक्टर था, और फरसली उसे सकते, उसके बारे में रूमर करना कितना गलत है, ये मुवी हममें बताती है, मलीना को सब लोग जो समझते थे, बाद में मलीना वही बन गए, उसके बात भी सब लोगं ने उसे मार मार कर काव से बाहर निकाल दिया, और थो आधडिश चानल को सबस्राइब कर दीजिए और बेल नोटिवेशन आइकन दबाने में मत भूले। हम विर से मिलेंगे और ही नए मुवी के साथ तो पिलिए थैंक्यू और आपने आपका ख्याल रखेंगे।